अस्सलावम आलेकुम एब्रीबन मैं हूँ मुहम्मद तलहा और आप लोग देख रहे हैं तलासवेसा केटनी आज हम लोग कबर करने वाले हैं फर्स्ट एक लेक्चर और फर्स्ट एक लेक्चर में हमारा चप्टर नंबर टैन यानि कि Geometrical Optics continue है और आज के जो लेक्चर है इसके अंदर हम लोग कुछ definitions यानि कि basic concepts study करने वाले हैं Geometrical Optics से related और इन concepts को समझने के बाद इन definitions को समझने के बाद और याद भी करना है क्योंके long question के अंदर definitions फिर आप इसकाबिल हो जाएंगे कि जो आगे आने वाले topics हैं जो के बहुत ही important topics हैं वो clear हो पाएं तो हर definition को दियान से समझना है ताके आगे आने वाले topics clear हो सकें सबसे पहले वो terms देख लेते हैं जो कि basically आज हम लोगोंने study करनी हैं तो 5 terms हैं जो हमने study करनी है linear magnification, least distance of distant vision, power of lens, visual angle and angular magnification ठीक है तो बारी बारी हर एक की definition को समझते हैं ता और बिलकुल दियान से समझना है क्योंकि पूरा का पूरा chapter base करता है इन 5 definitions पर पहली definition यानि के हमारी linear magnification की definition ratio of size of image formed by the lens to the size of object in place in front of the lens which is placed in front of a lens that is size of image divided by size of object देखो basically यह जो linear magnification है यह magnification से मुराद ही है बड़ा होना, ठीक है, magnify करना यानि के increase करके show करना, तो linear magnification से क्या मुराद है अगर हमें fine भी करनी है तो भई अगर magnification fine करनी है तो हम एक simple से तरीके से कर सकते हैं कोई lens हमें किसी object को कितना बढ़ा करके दिखा रहा है, for example, hi height of image divided by उस object की actual height कितनी थी, यानि जिसको हम क्या लिख सकते हैं, जिसको हम लिख सकते हैं, ho, तो अगर हम hi divided by ho करेंगे, तो अपने हम बता लग जाएगा, कि उस lens की magnification कितनी है, मिसाल के तोर पे अगर किसी object का size है ही 2 cm, ठीक है, अगर object का size 2 cm है, और जो lens हमें दिखा रहा है, वो हमें 6 cm का दिखा रहा है, तो हम लिख सकते हैं, 6 divided by 2, यानि कि वो हमें कितने times बड़ा करके दिखा रहा है, जो lens है हमें, वो बड़ा करके दिखा रहा है 3 times, इसका मतलब वो 3 जो है, वो हो जाएगी magnification, यह linear magnification, क्योंकि हम यहाँ पे length, यानि कि height of image और height of object को इस्तमाल कर रहा है, और जो lens formula हम लोग study करते हैं, उससे यह बात भी थाबित होती है, कि hi divided by ho का जो ratio होता है, वही actually बराबर होता है q upon p के, इस वजा से magnification के दो formula है, हम hi over ho भी इस्तमाल करते हैं, और q over p भी इस्तमाल करते हैं, q यानि कि image distance divided by object distance, image का फासला कितना है lens से, और object का फासला कितना है, यानि कि image distance को divide कराते हैं object distance से, second, least distance of distinct vision, the minimum distance of an object from eye to have its clear image is called least distance of distinct vision, किसी भी object का हमारी आख से फासला कि वो हमें clear नजर आए, एकदम clear image नजर आए, कम से कम फासला है, minimum distance है, इस वजा से इसका नाम है least distance of distinct, distinct का मतलब होता है clear, और least distance यानि के minimum distance, तो distant vision के लिए, यानि के clear vision के लिए, जो सबसे कम फासला है, वो कहलाता है least distance of distinct vision, जिसे हम इस small d से शो करते हैं, और याद रखे, for normal human eye, यह होता है, about 25 cm, यानि कि अगर आप इसको convert करेंगे mm में, तो 250 mm भी हो सकता है, बट आप इसकी value याद रखेगे, के for normal human eye, the least distance of distant vision is 25 cm, थर्ड डेफिनेशन यानि के power of lens, the reciprocal of focal length of a lens is called power of lens, किसी भी lens की power मालूम करनी हैं कि वो कितना ज्यादा light rays को bend करता है, ठीक है, तो भी जाहिर सी बात है, अगर कोई हमारे पास ऐसा lens है, जो light rays को ज्यादा bend करता है, तो भी ज्यादा bend करनी है, और उसमें ताकत ज्यादा है, और जो कम bend कर रहा है, इसका मतलब उसमें ताकत कम है, लेकिन इसका focal lens के साथ कैसे relation आया है, पहले यह बात समझिए, देखिए मैं दो lenses बनाता हूँ यहाँ पे, एक lens यह वाला हो गया, ठीक है, और एक lens थोड़ा सा उससे different करके बना लेते हैं, यह हो गया हमारे पास दूसरा वाला lens, अच्छा जब parallel rays of light इस से पास होती है, इस तो यह lens क्या करता है, यह parallel rays, for example, इस rays से जाकर टकरा रही है, तो यह क्या करेगा, यह उन rays को एक point पे converge कर रहा है, for example, वो इस point पे converge कर रहा है, यानि कि यह वाली light भी जो है, वो यहाँ जा रही है, यानि कि जो दोनों lights मिल रही है, वो इस point पर कहीं पर आके possible हो पारा है, ठ distance क्या कहलाता है, वो distance कहलाता है focal length, तो इसका मतलब यहाँ से लेकि यहाँ तक का total distance हो गया, यह हो गई इसकी focal length, ठीक है, जबकर जो दूसर lens हमने बनाया है, अब इससे देखो, कि दो parallel light rays इससे पास हो रही है, तो यह lens क्या कर रहा है, for example, यह उन light rays को थोड़ा सा पहले converge कर रहा है, यानि कि इन light rays को इधर bend कर रहा है, और यह भी इधर जा रही है, तो जहाँ पर parallel rays of light converge होती है, वो point, principal focus कहलाता है, और principal focus तक का distance होता है, वो होता है focal length, lens के optical center से लेकर, principal focus तक का distance focal length कहलाता है, अब आप note करिए, कौन से lens ने light rays को ज्यादा bend किया है, of course, second वाले ने ज ज्यादा bend करा, क्योंकि वो जल्दी मिल गए, इसका मतलब उसने ज्यादा bend करा, लेकिन आप देखो, जब ज्यादा bend करते हैं, तो focal length अपने आप क्या हो जाती है, कम हो जाती है, इसका मतलब जब focal length कम होती है, तब ज्यादा bend हुआ होता है, और ज्यादा bend होने का मतलब उस numerical solve करते हैं, centimeters में कर लेते हैं, but power की जब बात होगी ना, तो power के numerical में लाजमी तोर पे SI unit इस्तमाल करना है distance का, जो के meters होता है तो focal length अगर meters मेजर की जाती है तो SI unit जो होता है power of lens का, वो होता है diopters, तो हम diopters के अंदर measure करेंगे, तो conversion जो है ना यह बहुत ही important है, जब भी power find करनी होगी conversion बहुत जरूरी है चौथी definition, यानि के visual angle visual angle क्या है, the angle subtended by an object at the retina of eye, is called visual angle, कोई भी object जो angle बनाता है हमारी आँख के साथ वो visual angle कहलाता है the apparent size of an object depends upon its visual angle जो जाहिर ही हमें size नजर आता है किसी object का, वो angle पर ही depend करता है अगर angle ज़्यादा होता है, तो object हमें बड़ा नजर आता है, for example एक pen, अगर हम अपनी आँख के बहुत ज़्यादा close लेकर आए, तो maybe possible वो आपको दीवार के size के बराबर का नजर आने शुरू हो जाए, वज़ा यह है कि जब उससे अपनी आँख से ज्यादा करीब लेकर आओगे तो angle बड़ा बनेगा, और angle बड़ा बनेगा तो उस चीज का जो apparent size है, वो भी हमें बड़ा नजर आएगा the greater the visual angle, the greater is the apparent size of the object for example, यह same है, एक ही object है ना, इस object को अगर मैं यहां से देख रहा हूँ, ठीक है, यहां पर हमारी eye मौझूद है, हम यहां से जो है, observe कर रहे हैं इस चीज को, ठीक है, यहां से हम इस चीज को observe कर रहे है, तो एक हमने ray यहां से बना दी, और एक इसके head तक बनानी है, एक ray इसक हम alpha से show करते हैं, वो कहलाता है, visual angle, अच्छा, इसी चीज को याद रखो, अगर इतनी ही size का कोई object है, इतनी size का object मैं यहां पर बना रहा हूँ, अगर मैं इसको ज्यादा closely देखने हूँ, for example, यहां से देखना शुरू कर दूँ, तो आप observe करेंगे कि जो angle बनेगा, वो दिगर के लिहाद से ज्यादा है, और visual angle का symbol मैंने बता दी, alpha होता है, और यह वो angle होता है, जो के retina of eye से बनता है, किसी भी object का, Now, angular magnification, थोड़ा सा linear magnification की तरह ही है, बट calculation करने का तरीकेकार अलग है, the ratio of visual angle subtended by the lens, जिसे हम बीटा से शोग करते है, to the visual angle subtended at the eye, जो के eye से बन रहा था, जिसे हम alpha से शोग करते है, इन दोनों का जो ratio है, वो angular magnification कहलाता है, और वो जो M है, वो बराबर होता है, बीटा over alpha के, बीटा वो angle है, जो के कोई object बनाता है, लेंस के साथ, और alpha वो angle है, जो के वो object आँख के साथ बना रहा था, तो यकिनल लेंस से बनने वाला जो angle होगा, वो बढ़ा होगा, आँख के बनने वाले angle के लिहाज से, इसी वज़ा से, हम जब divide कराएंगे दोनों को, तो answer बढ़ा या linear magnification में length, हमने distance इस्तामाल करा था, object distance, image distance, इसी वज़ा से उसका नाम था linear magnification, जबके यहाँ पर हम क्या इस्तामाल कर रहे है, यहाँ पर हम angles इस्तामाल कर रहे है, इस वज़ा से इसका नाम क्या है, angular magnification, बीटा angle जो के length से बनता है, और alpha वो angle जो के हमारी आँख से, directly ज देख रहे थे, तो जो बन रहा था, उसको show करते हैं, alpha से, I hope सारी के सारी definitions के लिए हो गई होंगी, और basically मतलब हो जानी चाहिए, बात यह कि अगर यह नहीं हुई, और इनमें कोई भी confusion रही, तो फिर जो है, वो आने वाले topics से उनमें बहुत सारी confusion हो जाएंगी, तो अगर अगर अभी भी confusion हैं, तो comment section हाजर है, उसके अंदर आप लिखिये, कि भाई यह बात मुझे समझ में नहीं आई है, अगला फिर lecture समझ में नहीं आएगा, तो बिलकुल मैं उन्हें clear करने की कोशिश करूँगा, इस lecture के लिए इतना है, अगर लेक्षर मिलेंगे, लाफिस. हुआप करने कोशिश करे कि लिए और लेक्ष झाले से करूँ़।